तो हेलो दोस्तों, फिर से एक नए video में आपका स्वागत है। तो आज की इस video में हम लोग MS Word में visiting card या फिर एक business card को design करना सीखने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पर MS Word को ओपन कर लेंगे कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर हम लोग को सबसे पहले पेज की सेटिंग करनी है। तो पेज की सेटिंग करने के लिए आप पेज लेआउट पर चले जाइए और यहाँ पर सबसे पहले देखिए ओरिएंटेशन का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने पेज को लैंडस्केप मोड पर कर लेना है, ठीक है। तो देखिए पेज लैंडस्केप पर हो गया। इसके बाद यहाँ पर देखिए बगल में साइज का ऑप्शन है, साइज वाले ऑप्शन पर चले जाइए। यहाँ पर मोर पेपर साइज का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए पेपर का ऑप्शन है और यहाँ पर एक विड्थ है और हाइट है। तो विड्थ में आपको यहाँ पर बैक स्पेस से डिलीट करके 3.5 कर लेना है इंच, ठीक है। और यहाँ पर जो आपका हाइट रहेगा वो हो जाएगा 2 इंच, ठीक है। तो इसको आप ध्यान रखेंगे, जो आपका visiting card का जो साइज होता है वो 3.5 उसकी चौड़ाई होती है और जो हाइट होती है वो 2 इंच होती है, ठीक है। इसके बाद इसी के जस्ट बगल में एक मार्जिन का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर टॉप, बॉटम, लेफ्ट और राइट ये सब में आपको 0.2 इंच कर देना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैं 0.2 इंच कर दिया, इसी तरह बॉटम में भी कर देते हैं, इसी तरह आपको लेफ्ट में भी करना है और राइट में भी आपको कर देना है, ठीक है। इसके बाद नीचे में देखिए ओके का ऑप्शन है, ओके पर क्लिक कीजिए तो देखिए आपका जो visiting card का जो साइज है ये हो जाएगा, ठीक है। अभी मैं इसको थोड़ा जूम करके बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको जब आप देखेंगे तो आपको देखने में आसानी होगी, ठीक है। तो देखिए इसको मैंने थोड़ा जूम करके बड़ा कर लिया है, ये हमारा visiting card का एक साइज हो जाता है, ठीक है। अब सबसे पहले हम लोग यहाँ पर एक design को ड्रॉ करेंगे, तो इसके लिए आप इंसर्ट वाले ऑप्शन पर चले जाइए और यहाँ पर एक शेप नाम का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर एक ओवल शेप का आपका एक design मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर माउस की मदद से आपको एक ओवल शेप को ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। ये जो ओवल शेप है इसको आपको एकदम ऊपर तक कर लेना है और इसको आपको लेफ्ट साइड को पूरा अंदर की तरफ आपको इसको घुसा देना है, ठीक है। ताकि इससे क्या होगा कि यहाँ पर दोस्तों दिखाई नहीं देगा, ये पूरा आधा दिखाई देगा, ठीक है। ये जो ओवल है वो आधा मतलब जो इसका फेस है वो दिखाई देगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा आप एडजस्ट कर लीजिए और नहीं होता तो आप इसको ड्रैग की मदद से, है ना, यहाँ पर देखिए एक डबल एरो बन रहा है, इसको आप अंदर की तरफ कर दीजिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये अंदर की तरफ पूरा पोर्शन जा चुका है और यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग और साइज को बढ़ा लेते हैं, कर लिया। इसके बाद दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए जब आप इस शेप बनाएंगे तो यहाँ पर एक फॉर्मेट नाम का ऑप्शन आपको मिलेगा। इसके नीचे में आपको एक शेप फिल का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। जो भी आप कलर रखना चाहते हैं अपने design का, तो देखिए यहाँ से हम लोग रेड कलर को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं और इसके बाद इसी के जस्ट नीचे शेप आउटलाइन का ऑप्शन है, इस पर जाएंगे और यहाँ पर जो आउटलाइन है इसको हम लोग नो आउटलाइन पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो जो हमारा जो आउटलाइन है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा, ठीक है। अब इसी का दोस्तों हम लोग एक डुप्लीकेट बना लेते हैं, क्योंकि इसका जो design है वो सेम टू सेम रहेगा, सिर्फ कलर अलग-अलग ग्रेडियंट जैसा रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इसका ग्रेडियंट कलर चेंज कर लेते हैं। तो इसको सेलेक्ट रहने देंगे और यहाँ पर फिर से सेव फील वाले ऑप्शन पर चले जाएंगे। यहाँ पर नीचे में आएंगे तो देखिए ग्रेडियंट नाम का ऑप्शन है, इस पर आपको आ जाना है और यहाँ पर जो भी आप ग्रेडियंट रखना चाहें इनमें से कोई एक सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए ग्रेडियंट कलर में हो जाएगा। इसके बाद आपको कंट्रोल प्लस डी यहाँ पर प्रेस करना है, तो यहाँ पर एक डुप्लीकेट इसकी कॉपी बन जाएगी, ठीक है। तो इसके बाद देखिए इसको क्या करना है, सबसे पहले हम इसको कलर कर लेते हैं ताकि आपको क्लियर दिखे। तो सेव फिल में जाते हैं फिर से और यहाँ से कोई एक कलर हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। तो देखिए अब आपको पता लग रहा होगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा आपको एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे आप दोस्तों इसको इसी के जस्ट पीछे मतलब लगना चाहिए कि ये जो कलर है इसके जस्ट पीछे है और इसको आप अच्छा से थोड़ा सेट कर लीजिए, जैसे मैं सेट कर रहा हूँ, ठीक है। देखिए मैंने इस तरीके से सेट कर लिया है। अब इसको भी अगर चाहें तो इसको भी आप ग्रेडियंट जैसा कर सकते हैं। तो सेव फिल में चले जाइए, ग्रेडियंट में चले जाइए, ठीक है। यहाँ भी ग्रेडियंट का ऑप्शन है, जो भी आप ग्रेडियंट रखना चाहें यहाँ से आप रख सकते हैं, ठीक है। तो एक मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से, ठीक है। अब अगर इसको आप और एडजस्ट करना चाहें तो इस तरफ और आगे की तरफ बढ़ा सकते हैं और इसको भी थोड़ा सा हल्का सा बढ़ा सकते हैं क्योंकि आपके पास काफ़ी जगह है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यहाँ पर भी काफ़ी जगह, कोई दिक्कत नहीं होगा। और यहाँ पर हम लोग को थोड़ा सा स्पेस रखना होगा क्योंकि यहाँ पर होता क्या है कि दोस्तों काफ़ी कुछ लिखना होता है, ठीक है। इसके बाद अब हम लोग को क्या करना है, यहाँ पर फिर से अब हम लोग इंसर्ट वाले ऑप्शन पर चले जाते हैं और ये जो व्हाइट वाला जो एरिया है इस पर अब हम लोग यहाँ पर एक लोगो लगाएंगे, जो भी जिसका कंपनी का visiting card बना रहे हैं। तो इंसर्ट में जाने के बाद यहाँ पर देखिए एक पिक्चर नाम का ऑप्शन है, इस पर आपको आ जाना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपने जहाँ भी अपना लोगो रखा हुआ है तो देखिए मैंने यहाँ पर डाउनलोड पर एक लोगो रखा हुआ है, जो भी कंपनी का आप लोगो लगाना चाहें सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए इंसर्ट का ऑप्शन है, इंसर्ट वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ क्लिक कर देना है, ठीक है। अब ये जो लोगो है देखिए इसको थोड़ा दूसरा पेज पर आ चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। इसको थोड़ा साइज में आप इसको थोड़ा छोटा कर लीजिए, ये ऑटोमेटिक फिर से वो जो पहला पेज है उस पर हमारा आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये लोगो यहाँ पर आ चुका है। अब इस लोगो को दोस्तों आप जब यहाँ पर माउस से ड्रैग करने की कोशिश करेंगे या कहीं भी मूव करने की कोशिश करेंगे तो ये मूव होगा नहीं, ठीक है। तो इसको फ्रीली मूव करने के लिए आपको क्या करना है, इसको आपको पहले सेलेक्ट कर लेना कुछ इस तरीके से। देखिए माउस का आपका है यहाँ पर है, अभी हमने इसको सेलेक्ट कर लिए तो देखिए इस तरह का यहाँ पर बन गया, ठीक है, बॉक्स। ये सेलेक्ट का ऑप्शन है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप फॉर्मेट में चले जाइएगा। फॉर्मेट में जाने के बाद यहाँ पर देखिए टेक्स्ट रैपिंग का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर एक थ्रू नाम का एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए होगा क्या है दोस्तों, आप माउस से इसको कहीं भी फ्रीली मूव कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसको मैं मूव कर दिया हूँ और यहीं पर मैं रखूँगा। इसको थोड़ा सा साइज को मैं बड़ा कर लेता हूँ यहाँ पर इस तरह देखिए, ठीक है। इस तरीके से मैंने इसको बड़ा कर लिया। अब यहाँ पर हमारा लोगो लग चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग कंपनी का जो नाम है उसको हम लोग यहाँ लिखेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको चले जाना है इंसर्ट वाले टैब पर और यहाँ पर वर्ड आर्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और जो भी आप वर्ड आर्ट से लिखना चाहते हैं तो हम लोग यहाँ फर्स्ट वाला ही भी अभी ले रहे हैं, इस पर हम लोग क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर हम लोग कंपनी का नेम लिख लेंगे, ठीक है। तो अभी मैं आपको एग्जाम्पल के लिए एक यहाँ पर ऐसे ही कंपनी नेम मैं लिख लेता हूँ, ठीक है। कंपनी नेम हमने टाइप कर लिया। यहाँ पर देखिए जो साइज बढ़ाने घटाने का रहता है तो आप जो भी साइज रखना चाहें कर सकते हैं, बाद में भी इसको आप बढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो अभी हम लोग एक नॉर्मल साइज रख लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों देखिए बहुत सारे फॉन्ट के स्टाइल मिल जाते हैं, तो जो भी आप इनमें से रखना चाहें आप रख सकते हैं। और यहाँ पर हम लोग बोल्ड कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर बोल्ड कर दिए और यहाँ पर ओके प्रेस कर देंगे। ओके प्रेस करने के बाद देखिए दोस्तों ये पीछे की तरफ छुप गया है, तो इसको आप थोड़ा सा माउस की मदद से इसको आप इस तरीके से थोड़ा छोटा कर लीजिए। और इसको भी देखिए दोस्तों ये मूव होगा नहीं, ठीक है। तो पहले मूव करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से वही टेक्स्ट रैपिंग में आप चले जाइए और यहाँ थ्रू वाला ऑप्शन को चूज कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए ये आसानी से आपका ये मूव हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो इसको माउस से आपको इसको मूव करते हुए पीछे से आप इसको पहले सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के बाद देखिए माउस से मैं इसको थोड़ा खींचते हुए नीचे की तरफ लाता हूँ और इसको थोड़ा साइज को मैं छोटा कर लेता हूँ, ठीक है। देखिए इस तरह। और इसको दोस्तों यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ फॉर्मेट वाले ऑप्शन पर चले जाते हैं और यहाँ से कोई भी एक कलर यहाँ पर ले लेते हैं, ठीक है। जैसे कि देखिए यहाँ पर मैंने इस कलर को ले लिया और यहाँ पर नो आउटलाइन कर लेते हैं क्योंकि आउटलाइन अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है। तो आउटलाइन यहाँ पर हमने नो आउटलाइन कर लिया। अब माउस से इसको थोड़ा सा आप इस तरह एडजस्ट करने की कोशिश कीजिए। साइज अगर आपको छोटा रखना है तो छोटा भी कर सकते हैं, तो इसको आप पहले सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट में जाइएगा तो यहाँ पर देखिए एक एडिट नाम का टेक्स्ट, एडिट टेक्स्ट नाम का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ से थोड़ा सा साइज को हम लोग और छोटा कर लेते हैं, ट्वेंटी पर कर लेते हैं। यहाँ पर ओके प्रेस कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ से माउस की मदद से इसको एडजस्ट कर लेते हैं और इसको जहाँ भी आपको सेट करना है इसको आप माउस की मदद से यहाँ पर मूव करते हुए ले जाइए। देखिए यहाँ पर हमने सेट कर दिया, ठीक है। लोगो लग गया, यहाँ पर कंपनी नेम हमने लिख लिया। अब कलर का दोस्तों यहाँ पर कुछ नहीं, कलर आप जो भी रखना चाहें आप रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप इसके पीस को आपको सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको देखिए इस तरह से सेलेक्ट कर लीजिएगा, फॉर्मेट में जाइएगा, सेव फील्ड में जो भी आप कलर रखना चाहें आप रख सकते हैं, ठीक है। तो अभी हमने यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए रेड ले लिया, इसको भी चाहें तो आप ग्रेडियंट कर सकते हैं, तो यहाँ पर ग्रेडियंट में चले जाइए, यहाँ पर भी इसको भी ग्रेडियंट होगा तो भी थोड़ा देखने में अच्छा लगेगा, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों कंपनी नेम हो गया, यहाँ पर कंपनी का जो स्लोगन भी कोई कोई लिखते हैं तो उसके लिए भी आप फिर से इंसर्ट में चले जाइए, या फिर आप चाहें तो इसको ही सेलेक्ट करके और कंट्रोल आपको प्रेस रखना है तो इसका एक डुप्लीकेट कॉपी बन जाएगी, ठीक है। और इसको भी आप यहाँ पर फिर से सेलेक्ट करके फॉर्मेट में चले जाइए, यहाँ पर एडिट टेक्स्ट में चले जाइए और यहाँ पर हम लोग कंपनी यहाँ पर स्लोगन लिख देते हैं।
यहाँ पर हमने लिख दिया कंपनी स्लोगन, ठीक है, कंपनी स्लोगन हो गया। यहाँ से हम लोग साइज को भी थोड़ा छोटा कर लेते हैं, ठीक है, साइज छोटा हो गया और यहाँ पर ओके प्रेस कर लेते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा इसको मूव करते, ठीक है, माउस की मदद से इसको पहले थोड़ा साइज को छोटा कर लीजिए और इसको कुछ अलग कलर से देते हैं, ठीक है। तो सेव फील्ड में गए और यहाँ पर देखिए कोई भी जो भी आप रखना चाहें एक रख लीजिए, ठीक है। तो देखिए इसी को रख लेते हैं और देखिए यहाँ पर ये हमारा छोटा हो गया है, ठीक है। तो ये हमारा कंपनी नेम हो जाएगा। यहाँ कंपनी का जो भी स्लोगन मैं एग्जांपल के लिए आपको बता दे रहा हूँ, जब आप किसी का बनाएंगे visiting card तो वो कंपनी का नाम जो भी होगा वो डालेंगे और जो उनका कंपनी स्लोगन होगा उसको यहाँ पर फिल कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इतना चीज़ सेट कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग लेफ्ट साइड में आ जाएंगे और लेफ्ट साइड में यहाँ पर हम लोग जो भी उनका ऑफिस एड्रेस होगा, फ़ोन नंबर होगा, वो सब डिटेल्स visiting card में जो जो डिटेल्स होता है उसको हम लोग यहाँ पर अब टाइप करेंगे। तो देखिए आपको सबसे पहले इसको कैसे करना है। तो इसके लिए आप चले जाइएगा सबसे पहले इंसर्ट वाले ऑप्शन में और इंसर्ट वाले ऑप्शन में जाने के बाद शेप में फिर से चले जाइएगा। यहाँ से ओवल वाला जो शेप है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा और माउस की मदद से एक छोटा सा यहाँ पर ओवल शेप को यहाँ पर ड्रॉ कर लीजिएगा, ठीक है। फिर इसी का यहाँ पर डुप्लीकेट आपको बनाना होगा तो कंट्रोल प्लस डी करते जाइए, कंट्रोल प्लस डी, जितना आपको डुप्लीकेट बनाना उसको बना लीजिए, ठीक है। और माउस की मदद से इसको मूव करते हुए एक जगह इसको सबको सेट कर लीजिए, ठीक है। अब इसमें दोस्तों मैं बताऊंगा कि आपको क्या करना है। तो इस तरह पहले आप सेलेक्ट सेट कर लीजिए, ये इस तरह से हम लोग सेट कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले इसको हम लोग सेलेक्ट किया है। सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट में जाइए, सेव फिल में जाइए। यहाँ पर एक हम लोग लोगो लगाने वाले हैं, पिक्चर में चले जाते हैं। देखिए डेस्कटॉप पर मैंने कुछ लोगो रखा हुआ है, जैसे कि मान लीजिए हमने यहाँ पर सबसे पहले उनका फ़ोन नंबर लिखना है। इसके लिए एक फ़ोन नंबर का यहाँ पर एक फ़ोन का जो लोगो होता है, ठीक है, या फिर इसको आप क्या कहते हैं इसको आप देख लीजिएगा। तो इस पर हम लोग सेलेक्ट करके और यहाँ पर इंसर्ट पर क्लिक कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो फ़ोन का लोगो है वो यहाँ पर लग चुका है, ठीक है। अब माउस को उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आउटलाइन अगर रखना चाहे तो रखिए, नहीं तो नो आउटलाइन पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद इसमें भी दोस्तों ये सेम चीज़ करेंगे, यहाँ पर सेव फिल्म में जाएंगे, पिक्चर में जाएंगे और यहाँ पर अब हम लोग रख लेते हैं, मान लीजिए एक होम का एक यहाँ पर सिंबल मैंने रखा हुआ है, ठीक है, लोगो रखा हुआ है, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि ये उनका एड्रेस रहेगा। तो ये देखिए ये हो गया। फिर से शेप आउटलाइन में जाएंगे, नो आउटलाइन कर देंगे, ठीक है। इसी तरह सब में हम लोग यहाँ पर सेट कर लेते हैं। तो पिक्चर में गए, इसके बाद हम लोग यहाँ पर अब उनका ईमेल आईडी रहेगा तो ईमेल ईमेल का यहाँ पर सिंबल लगा लेते हैं, नो आउटलाइन कर लेते हैं, ठीक है। इसी तरह इसमें भी कर लेते हैं।
ठीक है, ये देखिए दोस्तों हमने सारे में लोगो लगा लिया। हमारा फ़ोन नंबर हो जाएगा, यहाँ एड्रेस हो जाएगा, ईमेल आईडी हो जाएगा, ये उनका वेबसाइट भी हो जाएगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, कंट्रोल प्रेस करना है और इन सबको एक साथ आपको क्या करना है, सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो इसको सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर राइट साइड में आपको एक ग्रुप नाम का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर ग्रुप पर क्लिक कर देना है। अब होगा क्या दोस्तों, ये सब एक ग्रुप में आ चुके हैं। ठीक है, जब आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो ये सब सब अब एक जगह एक ही बार में सेलेक्ट होगा। ठीक है, इस तरह माउस से आप इसको एक साथ यहाँ पर एडजस्ट कर लीजिए, जितना आप रखना चाहें इसको रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर हम लोग अपना जो टेक्स्ट है वो लिखना चालू करते हैं। सबसे पहले हमारा यहाँ है फ़ोन नंबर है, तो फ़ोन नंबर लिख लेते हैं। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर फिर से इंसर्ट वाले ऑप्शन पर चले जाते हैं, शेप में चले जाते हैं और यहाँ पर आपको एक टेक्स्ट बॉक्स मिलेगा, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है और माउस की मदद से एक यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स को आपको ड्रॉ कर लेना है। ठीक है, देखिए इस तरीके से हमने ड्रॉ कर लिया है। इसके बाद होम में चले जाइए और होम में जाने के बाद थोड़ा सा यहाँ साइज को हम लोग छोटा कर लेते हैं। ठीक है, साइज छोटा करने के बाद यहाँ पर जो उनका फ़ोन नंबर है उसको हम लोग यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर कोई भी हम लोग एग्जाम्पल के लिए एक ले लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर कोई भी नंबर हम लोग रैंडमली टाइप कर लेते हैं। ठीक है, नंबर टाइप करने के बाद इसके बाद हम लोग इसको सेलेक्ट करेंगे। साइज बढ़ाना तो देख लीजिए बढ़ा भी सकते हैं। ठीक है, बढ़ा लिया हमने, साइज बढ़ा लेते हैं। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों ये वाइट आ जा रहा है, तो इसको हम लोग फिर से फॉर्मेट में जाते हैं, सेव फील्ड में जाते हैं, जो आपने कलर लिया हुआ है उसी कलर को हम लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं ताकि ये सेम देखने में लगे। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया कलर को और यहाँ पर सेफ आउटलाइन में जाते हैं, नो आउटलाइन पर यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। ठीक है, तो देखिए अब ये हमारा एक जैसा मिल गया है। ठीक है, अब इसको जहाँ भी आप एडजस्ट करना चाहें, थोड़ा सा इसको अगर मूव करना चाहें तो मूव कर लीजिए ताकि ये जो लोगो है जो हमने लगाया है इसी के सामने में आपको देखने को मिले। ठीक है, तो इसको आप यहाँ पर इस तरह एडजस्ट कर लीजिए माउस की मदद से। तो ये देखिए दोस्तों ये हमारा हो गया है। इसी तरह हम लोग यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स लेते जाएंगे और जैसे कि जो भी एड्रेस देना है, ईमेल आईडी लिखना है, वेबसाइट लिखना है, उसको हम लोग करते जाएंगे। ठीक है, तो फिर से इंसर्ट में गए, शेप में गए और यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स लिया, टेक्स्ट बॉक्स को यहाँ पर हमने ड्रॉ किया। इसके बाद होम में गए और साइज को हमने यहाँ पर थोड़ा छोटा कर लिया। ठीक है, और यहाँ पर हम लोग एग्जाम्पल के लिए एक यहाँ पर एड्रेस डाल देते हैं। ठीक है, योर एड्रेस करके मैंने यहाँ पर लिख दिया है। जो भी उनका एड्रेस होगा आप यहाँ पर लिख सकते हैं। साइज को थोड़ा बढ़ा लीजिए। ठीक है, इसके बाद फिर से वही काम, फॉर्मेट में जाइए, सेव फील्ड में जाइए और यहाँ से आप इसको कोई जो कलर है उसको सेलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पर नो आउटलाइन कर दीजिए। ठीक है, और ये देखिए हमारा एडजस्ट हो गया। माउस की मदद से इसको जहाँ भी आपको एडजस्ट करना है इसको आप एडजस्ट कर दीजिए।
इसको हम थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं और ठीक है, इसके बाद फिर से वही काम करना है, इंसर्ट में जाइए, टेक्स्ट बॉक्स लीजिए, ठीक है, यहीं पर आपको देखिए मिल जाएगा टेक्स्ट बॉक्स, हमने यहाँ पर ड्रॉ कर लिया। और ड्रॉ करने के बाद जो भी इनका आप देखिए ये ईमेल आईडी का लोगो है, तो ईमेल आईडी पहले होम में चले जाते हैं, साइज को थोड़ा छोटा कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक ईमेल आईडी मैं एग्जांपल के लिए लिखता हूँ info at the rate Gmail dot com. इसके बाद थोड़ा सा साइज को बढ़ा लीजिए, ठीक है, क्योंकि पूरा एडजस्ट होना चाहिए, दिखना चाहिए, साइज बड़ा करना कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद फॉर्मेट में चले जाइए, सेव फील्ड में चले जाइए, यहाँ से जो भी कलर आपने लिया है उसको सेलेक्ट कर लीजिए, नो आउटलाइन पर यहाँ पर जाके कर लीजिए, ठीक है। अब इसी तरह यहाँ पर हम लोग वेबसाइट भी डाल लेते हैं, तो कंपनी का जो वेबसाइट है उसको भी हमने यहाँ पर फिल कर लिया है। तो देखिए दोस्तों ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब थोड़ा सा यहाँ पर जो लोगो है, इस लोगो पर हम लोग क्या करते हैं, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि हमने इसको ग्रुपिंग किया हुआ है, तो एक बार में ये सारा सेलेक्ट हो गया है। और यहाँ पर कुछ यहाँ पर आउटलाइन लगा लेते हैं, थोड़ा देखने में अच्छा लगेगा। तो सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट में चले जाते हैं, ठीक है। फॉर्मेट में जाने के बाद शेप आउटलाइन में चले जाते हैं। यहाँ से एक येलो कलर को हम लोग कर सकते हैं, या कोई भी आप जो भी कलर रखना चाहें। देखिए यहाँ पर रेड कलर है तो रेड कलर आने देते हैं। तो देखिए दोस्तों ये हमारा एडजस्ट हो गया। थोड़ा सा अगर इसको आप चाहें तो ऊपर नीचे कर सकते हैं, फिर इसको भी आपको पूरा को सेट करना पड़ेगा, ठीक है। हमने यहाँ पर सेट कर दिया अपने अनुसार। दोस्तों दोनों ऊपर नीचे बराबर लगे, इसलिए मैं थोड़ा सा टेक्स्ट को यहाँ पर नीचे की तरफ कर दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों और भी काफ़ी कुछ है करने के लिए, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर देखिए ये सब हमने जो टेक्स्ट लिखा हुआ है, अगर इसका आप फॉन्ट स्टाइल चेंज करना चाहें तो यहाँ से इसको पहले सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर देखिए फॉन्ट स्टाइल है, ठीक है, यहाँ पर बहुत सारा फॉन्ट स्टाइल है, जो भी आप रखना चाहें आप रख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये मैंने रख दिया, थोड़ा सा इसको साइज को छोटा करना पड़ेगा, थोड़ा सा मैं बढ़ा लेता हूँ, ठीक है। तो इस तरह दोस्तों आप कर सकते हैं। तो बहुत सारे यहाँ पर फॉन्ट स्टाइल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो अभी मैं वैसे ही रहने देता हूँ, आप, आप इसको अपने कंप्यूटर में बनाइएगा, ठीक है। तो I hope दोस्तों आपको सारा चीज़ अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई भी चीज़ समझने में प्रॉब्लम हुई होगी तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको उसका जवाब जरूर दूंगा। और आप भी अपने कंप्यूटर में visiting card जरूर बनाइएगा, और मैं आने वाली वीडियो में और भी न्यू न्यू design आपको बना के दिखाने वाला हूं, तो उसको भी आप प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, और अपने दोस्तों के साथ जो भी visiting card MS Word में बनाना सीखना चाहते हैं उनके साथ भी ये वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much.